तो प्यारे साथियों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है, famous quotations about William Shakespeare. William Shakespeare के बारे में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कोटेशंस हैं दोस्तों, उनकी पूरी की पूरी एक सीरीज़ मैं आपके लिए लाया हूं, जिसमें कोटेशंस को ट्रिक के माध्यम से, शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा। ज्वाइंट करके, उसको कनेक्ट करके मैं आसानी से आपको याद करवाने की कोशिश करूंगा। ये वीडियो पूरा देखिएगा और लास्ट में मैं दोस्तों एक ऐसा कोटेशन आपको बताऊंगा जिसकी मुझे पूरी उम्मीद है कि इस बार वो एग्जाम में आ सकता है। पूरी पूरी उम्मीद है। डिटेल की एक छोटी सी पोएम है डिटेल, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। और जो दोस्तों सीरीज चल रही है लिटरेरी टर्म्स की, उसको आप ज़रूर देखते रहिए। वो सीरीज़ आपकी मैं कंप्लीट कराऊंगा, उसमें जितनी भी टर्म्स हैं उनके बारे में आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा, बताऊंगा। तो इस चीज़ का विशेष रूप से आप ध्यान रखिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं वीडियो की। <clears throat> तो पहला कोटेशन है दोस्तों, हैमलेट एंड आर्टिस्टिक फेलियर। देखिए, हैमलेट प्ले को एक आर्टिस्टिक फेलियर बताया है टी एस इलियट ने। किसने कहा है? हैमलेट को एक आर्टिस्टिक फेलियर बताया है। तो अब देखिए, वैसे तो हैमलेट प्ले जो है अपने आप में बहुत अच्छा वर्क है, एक ट्रेजेडी है, एक कंप्लीट ट्रेजेडी है, रिवेंज ट्रेजेडी है। तो उसको भी, इतने अच्छे प्ले को भी, जो फोर ग्रेट ट्रेजेडीज में से एक है शेक्सपियर का, इतने अच्छे प्ले को भी टी एस इलियट, जो कि एक क्रिटिक भी हैं, जो एक अच्छे क्रिटिक में गिने जाते हैं, उन्होंने इसको आर्टिस्टिक फेलियर कहा है। अब इसको आपको याद कैसे रखना है दोस्तों, तो याद रखने के लिए देखिए, इतना अच्छा प्ले है उसको भी फेलियर बता दिया। किसने बता दिया? इलियट से आप इडियट यहाँ पे याद रखिएगा। इतने अच्छे प्ले को भी फेलियर बता दिया किसने? किसी इडियट ने। हाँ, तो इलियट से इडियट आप याद रखिएगा। मैं क्षमा प्रार्थी हूँ इन सभी राइटर्स का, क्योंकि बच्चों को याद कराने के लिए मुझे इनके शब्दों को, इनके नामों को थोड़ा सा कहीं अलग तरीके से प्रयोग करना पड़ेगा। तो अब इसका रीज़न भी आपको बता देता हूँ। The reason for calling Hamlet an artistic failure has to do with lack of objective correlative. वो कहते हैं कि जो हैमलेट प्ले है, जो रिवेंज ट्रेजेडी, ग्रीक ट्रेजेडी पर आधारित है, उसमें जो वास्तविक ऑब्जेक्टिव होना चाहिए वो नहीं दिया गया है, वो कनेक्ट नहीं होता है।
तो नेक्स्ट कोटेशन है, अब आपको ये याद रह गया होगा दोस्तों, हैमलेट एन आर्टिस्टिक फेलियर किसने कहा है? इडियट ने। एक अच्छे खासे प्ले को फेलियर बता दिया किसने? इडियट ने। Are the commentators on Hamlet really mad और ओनली प्रिटेंडिंग टू बी? देखिए ध्यान से सुनिए, एक एक कोटेशन आपको पढ़ते पढ़ते ही याद करा दूंगा अगर आप मेरी बात को ध्यान से सुनेंगे तो। आर द कमेंटेटर्स, कोटेशन है, are the commentators on Hamlet, Hamlet के बारे में, रियली मैड, वास्तव में क्या है, पागल हैं, और ओनली प्रिटेंडिंग, और वो बहाना बना रहे हैं, टू बी मैड, मैड होने का। तो देखिए यहां पर नाम दिया है दोस्तों ऑस्कर वाइल्ड, ऑस्कर वाइल्ड की ये कोट है दोस्तों। तो इसको याद कैसे करेंगे वो ट्रिक सुन लीजिए। जिसको ऑस्कर अवार्ड मिल जाता है दोस्तों, जिसको ऑस्कर अवार्ड मिल जाएगा वो जाहिर सी बात है क्या हो जाएगा, खुशी से पागल हो जाएगा, खुशी से पागल हो जाएगा। तो are the commentators on Hamlet really mad और only pretending to be mad is said by Oscar Wilde. Oscar award जिसको मिलेगा निश्चित रूप से वो खुशी से पागल हो जाएगा। इसको इस तरह कनेक्ट कीजिएगा। अब देखिए दोस्तों अगला कोटेशन है, Hamlet is a coarse, coarse and barbarous play. Hamlet को एक बारबरस प्ले कहा है। ध्यान से सुनिएगा, ये रेड कलर में मैंने किया हुआ है। Hamlet is a coarse and a barbarous play. One might think the work is a product of drunken savage imagination. दूसरा मैंने यहां पर रेड किया है ड्रंकन सैवेज। देखिए दोस्तों दो जगह, एक ये कोटेशन है, एक और कोटेशन है Shakespeare is a drunken savage. Shakespeare को एक ड्रंकन सेवेज कहा है। किसने कहा है दोस्तों? वॉल्टेयर ने कहा है। वॉल्टेयर ने कहा है शेक्सपियर को एक ड्रंकन सेवेज, और हैमलेट प्ले को उसने बारबेरस कहा है। ठीक है दोस्तों, आइए अब इसको कनेक्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ड्रंकन का मतलब जो शराब पीने वाला है, सेवेज का मतलब धूर्त, गंवार, मक्कार, बारबरस का मतलब भी उग्र, खराब, बेकार, धूर्त। तो अब यहां पर देखिए कि जो लोग ड्रंकन होते हैं, शराब पीते हैं, वो लोग सैवेज हो जाते हैं, बारबरस हो जाते हैं, और वो बारबरस होने के बाद एयर, वॉल्टेयर में एयर आ रहा है दोस्तों, एयर से कनेक्ट कीजिएगा, वो क्या करते हैं? हवा में बातें करते हैं दोस्तों। वॉल्टेयर, कोई भी व्यक्ति जब शराब पी लेता है, ड्रंकन सेवेज हो जाता है, धूर्त हो जाता है, मक्कार हो जाता है, बारबरस हो जाता है, तो वो हवा में बातें करने लगता है। देखिए वॉल्टेयर, इस तरह आप इसको कनेक्ट कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिख करके बताइएगा कि आपको ये याद हुए या नहीं। एक बार आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए, फिर मैं एक प्रैक्टिस सेट इसका इसके बाद आपको दे दूंगा और आप मुझे बताइएगा कि आपको याद हुए या नहीं। फिर से समझिए, जब भी कोई व्यक्ति ड्रंकन सेवेज बन जाता है या ड्रंकन सेवेज होता है, शराबी, धूर्त, मक्कार होता है, तो वो हवा में बातें करने लगता है। वॉल्टेयर ने ही बारबरस, बारबरस का मतलब भी धूर्त, मक्कार होता है दोस्तों, तो हैमलेट प्ले को उन्होंने बारबरस प्ले कहा है। किसने? एयर यानी वॉल्टेयर। चलिए अब देखिए अगला इंपॉर्टेंट कोट है दोस्तों, others abide our question thou are free. Others abide our question thou are free. अब ये कहा है दोस्तों मैथ्यू अर्नोल्ड ने शेक्सपियर के बारे में। मैथ्यू अर्नोल्ड ने शेक्सपियर के बारे में। अब इसको कैसे कनेक्ट करना है, कैसे आपको याद रखना है, वो कहते हैं कि अदर्स अबाइड our question, हर लो-, हर व्यक्ति जो है हमारे प्रश्नों का सामना नहीं करता, उनसे बचता है, but you are out of question, question less हो आप, दाउ आर फ्री। अब इसको हम कनेक्ट करेंगे दोस्तों, किसने कहा है? मैथ्यू अर्नोल्ड ने। अब भाई आपको एग्जाम में तैयारी करानी है तो मुझे भी ये जिम्मेदारी है कि आपको याद रहना चाहिए, तो मैं इस तरह से आपको याद कराऊंगा, आपको देखते ही कोटेशंस याद होंगी। हो सकता है ये आपको पहले से याद हो, लेकिन एग्जाम में कंफ्यूजन ना हो तो उसका मैं तरीका आपको बताता हूँ। देखिए मैथ्यू में आया दोस्तों मैथ, मैथ तो आपको दिखाई दे रहा होगा, ये मैथ, और मैथ के जो क्वेश्चंस होते हैं ना दोस्तों, उनको हम अवॉइड करते हैं। हाँ, अवॉइड ध्यान दीजिएगा, अवॉइड से सेंस लगाइएगा। अदर अवॉइड्स अवर क्वेश्चन, इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं, मैथ के जो क्वेश्चन होते हैं, उनसे हम लोग बचते हैं। हाँ, परंतु शेक्सपियर क्या है, वो फ्री है, वो कर लेता है। तो इस तरह से आप कनेक्ट कीजिएगा, other abide our question thou are free. अरे भाई गणित के क्वेश्चन जितने भी होते हैं, हर कोई व्यक्ति जनरली उनको क्या करता है, इग्नोर करने की कोशिश करता है। तो मैथ और क्वेश्चन, मैथ के क्वेश्चन, इस चीज को आप ध्यान रखिएगा। ये दोस्तों इनकी पोयम है जहां से ये लाइन ली गई है। तो एक वर्क है अर्नोल्ड का शेक्सपियर के नाम से, उसको ध्यान रखिएगा आप। यहाँ पर जो दोस्तों मैंने वर्क लिखे हैं, प्लीज आप इनकी लिस्ट बना करके इनको भी याद कर लीजिएगा, क्योंकि आपसे वर्क भी पूछे जा सकते हैं कि ये वर्क किसका है। ठीक है, चलिए आगे आते हैं।
तो ये पूरी पोएम है, इस पोएम को आप इसकी लाइंस को देख लीजिएगा। हाँ, कहा गया है, other abide our question, thou are free, we ask and ask, thou smilest and are still. देखिए हम तो पूछते हैं, पूछते रहते हैं, यू आर फ्री, और तुम, तुम पे कोई फर्क नहीं पड़ता। दोस्तों यहाँ पर मैं वास्तविक एक्सप्लेनेशन को छोड़ करके आपको कनेक्ट करते हुए कुछ एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ जिसका वास्तविक एक्सप्लेनेशन से कोई लेना देना नहीं है। जो यहाँ पर लाइन पर आपको समझाता हूँ वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन कनेक्ट करने के लिए जो बोल रहा हूँ उसका वास्तविक उससे लेना देना नहीं है। आइए अगला है दोस्तों Shakespeare, Shakespeare has no heroes but only heroines. आपको याद है जॉन रस्किन ने कहा है, बहुत अच्छे बच्चे हैं हमारे पास जिनको ये याद है, परंतु कुछ हमारी तरह होंगे मोटी बुद्धि के जिन्हें जल्दी से चीज़ें याद नहीं रहती हैं। तो देखिए बड़े अच्छे से आपको याद कराऊँगा। वो कहते हैं शेक्सपियर हैज हीरोज, शेक्सपियर के पास तो केवल हीरो ही हीरोज हैं। हाँ, Shakespeare has no heroes, sorry वो कहता है no heroes, Shakespeare has no heroes, उसके पास हीरो तो है ही नहीं। और वास्तव में हकीकत बात है, there is no hero. Shakespeare के प्लेस के हीरो इतने कामयाब नहीं है जितनी की हीरोइंस हैं, बट ओनली हीरोइंस, उसके पास तो हीरोइन ही हीरोइन है। अब देखिए कैसे याद करेंगे, आपने गाना तो सुना होगा दोस्तों, तेरे रस के कमर, सुना है रस के कमर। देखिए गाना है रस के कमर, और रस के कमर गाने पे कौन डांस करेगा भैया, कौन नाचेगा? हीरोइंस नाचेंगी। हाँ, तो उसको याद कर लीजिएगा। अब बच्चे कुछ हंसेंगे भी, बोले सर वैसे इतना गंभीर पढ़ाते हैं, आज ये क्या पढ़ा रहे हैं। अब भाई क्या करूं, आपको याद कराना है तो यही तरीका है, इस तरीके से आप याद रखिए। Shakespeare has no heroes but only heroines, it is said by John Ruskin. और रस्किन से रस के कमर आपको याद रखना है। चलिए अब अगला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोट है दोस्तों, विद दिस सेम की। पहले मैं ये वाला कोट आपको बताता हूं, उससे नीचे वाला। हाँ, scorn not the sonnet, critic you have frowned, mindless of its just honours, with this key, with this key Shakespeare unlock his heart. ये कोटेशन है दोस्तों, एक्चुअली ये एक सोनेट है विलियम वर्ड्सवर्थ का, जिसका नाम ही इसकी टाइटल लाइन है। इस सोनेट का नाम है स्कॉर्न not the sonnet. हाँ, और ये एक सोनेट लिखा गया है वर्ड्सवर्थ के द्वारा। तो इसमें वो कहते हैं कि जो लोग हैं, जो क्रिटिक्स हैं, उनसे वो कहते हैं कि सोनेट की जो विधा है इसको आप धिक्कारिए मत।
इसको देख करके इस विधा से आप अपनी भौं को मत चढ़ाइए। Mindless of its just honours, यह तो सम्मान वाला है। विद दिस की, आगे वो एग्जाम्पल देते हैं कि इस विधा के साथ, सोनेट की इस विधा के साथ Shakespeare unlock his heart, Shakespeare ने अपने हृदय को खोल दिया, अपने हृदय के भावों को उड़ेल दिया। हम्म, तो ध्यान रखिए किसने कहा है दोस्तों, विलियम वर्ड्सवर्थ ने। अब मैं दूसरी कोटेशन आपको पढ़ाता हूं, कनेक्ट करवाऊंगा, पहले दोनों कोटेशन आप पढ़ लीजिए। ये है दोस्तों with this same key, with the same key Shakespeare unlock his heart once more. With the same key Shakespeare unlock his heart once more. Did Shakespeare, if so the less Shakespeare he. तो देखिए यहां पर आ रहा है with the same key Shakespeare unlock, unlock his heart, ये लाइन पूरी मैच हो रही है दोस्तों। तो आपको दो बातें, छोटी सी ट्रिक याद रखनी है। ये कहा है रॉबर्ट ब्राउनिंग ने, रॉबर्ट ब्राउनिंग ने उनका वर्क हाउस ध्यान रखिएगा। रॉबर्ट ब्राउनिंग का ये कोट है, ये वर्ड्सवर्थ का कोट है। अब कैसे आपको याद रखना है, कंफ्यूजन से बचना है, उस बात को आप सुन लीजिए। यही की, ये वाली चाबी की अगर बात हो तो विलियम वर्ड्सवर्थ, ये वाली चाबी विलियम वर्ड्सवर्थ की है और वो वाली, वही वाली चाबी जो है वो रॉबर्ट ब्राउनिंग की है। ये छोटी सी लाइन आप बना लीजिए। हाँ, यही चाबी दिस की है ना, देखिए दिस की माने यह, यह चाबी, तो यह चाबी किसने, किसकी है, विलियम वर्ड्सवर्थ की है भैया। ये वाली चाबी विलियम वर्ड्सवर्थ की है। और सेम की, सेम का मतलब वही, वही चाबी जो है वो किसकी है, रॉबर्ट ब्राउनिंग की है। तो आपको समझ में आ गया होगा, ये वाली चाबी वर्ड्सवर्थ की, वो वाली चाबी ब्राउनिंग की। इस तरह दोनों कोटेशंस को आप कनेक्ट कर लीजिए ताकि आपसे गलती ना हो। ठीक है दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको मजा आ रहा होगा, आपको समझ में आ रहा होगा। अब अगले कोटेशन की बात करते हैं दोस्तों। देखिए अगला कोटेशन है, there Shakespeare on whose forehead climb the crowns o the world, O eyes sublime, what tears and laughter for all time, what tears and laughter for all time. तो दोस्तों अब ये कहा किसने है, एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग ने कहा है ए विजन ऑफ पोएट्स में। तो दोस्तों ये नाम याद रखिएगा, ए विजन ऑफ पोएट्स ये वर्क के नाम है दोस्तों, ये आपको जरूर याद रखने हैं।
अब इसको कैसे कनेक्ट करें दोस्तों? दोस्तों प्यारे साथियों, आपको मालूम है शेक्सपियर जो थे वो एलिजाबेथन एज के पोएट थे। तो एलिजाबेथन एज के जब पोएट थे तो देखिए यहाँ पे वर्ड है क्राउन, और क्राउन जो होता है, ताज जो होता है दोस्तों, वो क्वीन के सर पर या राजा किंग के सर पर होता है। तो एलिजाबेथ से आप इसको कनेक्ट कर लीजिए क्योंकि एलिजाबेथन एज के हैं शेक्सपियर। तो एलिजाबेथ बैरेट ब्राउनिंग ने कहा है there Shakespeare on whose forehead climb the crown. Crown, crown किसके माथे पर है? कहा तो गया है कि शेक्सपियर, शेक्सपियर, परंतु आपको कनेक्ट करना किससे? एलिजाबेथ से। हम्म, तो मुझे उम्मीद है ये भी आपको याद रहेगा। आगे चलते हैं। अब कहते हैं सैमुअल टेलर कॉलरीज बायोग्राफिया लिटरेरिया में कहते हैं, क्या कहते हैं? अवर मायरियाड माइंडेड शेक्सपियर, के हमारा जो शेक्सपियर है वो तो असंख्य बुद्धिजीवियों के बराबर है। हाँ, बहुत सारे लोग भी मिलकर के मायरियाड माइंडेड, विस्तृत मस्तिष्क वाला है, जिसके ज्ञान की कोई था नहीं है। तो ये किसने कहा है दोस्तों? ये कहा है सैमुअल टेलर कॉलरीज ने। ये कोटेशन दोस्तों आपको याद होगी और याद नहीं होगी तो मैंने जैसे बताया है इस तरह आपको याद हो गई होगी। Samuel Taylor Coleridge called Shakespeare our myriad minded Shakespeare. उन्होंने असंख्य दस हजार सर वाला कह दिया। हाँ, कितने? असंख्य ज्ञान वाला। किसने? सैमुअल टेलर कॉलरीज ने। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अब आगे जो कोट है दोस्तों ये है, he was the man who of all modern and perhaps ancient poets had the largest and most comprehensive soul. देखिए मोस्ट कंप्रहेंसिव सोल कहाँ है? हम्म, क्या कहा है फिर से सुनिए। He was the man who of all modern and perhaps ancient poets had the largest and the most comprehensive soul. ये कहा गया है दोस्तों शेक्सपियर के बारे में। अब यहाँ मैं एक चीज आपको समझाऊँगा कि ड्राइडन के बहुत सारे कोट हैं जो शेक्सपियर के बारे में हैं, जो उन्होंने कहे हैं ऐसे ऑन ड्रामेटिक पोएजी में। तो ये वर्क भी ध्यान रखिएगा दोस्तों।
एसे ऑन ड्रामेटिक पोएजी, ये ड्राइडन का वर्क है और कंप्रहेंसिव सोल बस आपको कनेक्ट करना है और सारी की सारी कोटेशन आपको मैं कनेक्ट करा दूँगा। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि कंप्रहेंसिव सोल जो कहा गया है वो शेक्सपियर को कहा गया है, पर आप इसको कनेक्ट कर लीजिए किससे, जॉन ड्राइडन से, कि कंप्रहेंसिव सोल किसकी है, जॉन ड्राइडन की है। भाई ये तो आपको मालूम ही है कि शेक्सपियर के बारे में कहा है, तो बस इतना कनेक्ट करना है कि कंप्रहेंसिव सोल किसकी है, समझदारी से भरी परिपूर्ण आत्मा किसकी है, जॉन ड्राइडन की। अब इस बात को अगर आप याद रख लेंगे दोस्तों तो आगे की सारी कोटेशंस इनकी जो हैं वो आपको याद हो जाएँगे। तो he was the man of who of he was the man who of all moderns and perhaps ancient poets had the largest and most comprehensive soul. तो ये किसके लिए, विलियम शेक्सपियर के लिए। किसने कहा है, जॉन ड्राइडन ने, क्योंकि उनकी जो बुद्धि थी वही कॉम्प्रहेंसिव सोल, समझदारी से युक्त, समझने की क्षमता रखने वाली बुद्धि से परिपूर्ण थी। आइए अब आगे की हम कोटेशंस की बात करते हैं। I admire Ben Jonson but I love Shakespeare. किसने कहा है दोस्तों, जॉन ड्राइडन ने कहा है I admire Ben Jonson, I admire Ben Jonson but I love Shakespeare. अब मैं आपको यहाँ पे कुछ समझाना चाहता हूं, उसको आप ध्यान रखिएगा। देखिए, कंपैरिजन होते हुए जब भी शेक्सपियर की तारीफ हो, बेन जॉनसन के साथ कंपैरिजन करते हुए जब भी शेक्सपियर की तारीफ हो तो हमेशा ही सेलेक्ट कीजिएगा किसको, ड्राइडन को। जॉन ड्राइडन को आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि बिल्कुल करेक्ट आंसर आपने दिया है। आप कैसे देखिए, इस कोटेशन में भी कंपैरिजन हो रहा है। वो कहते हैं कि मुझे, मैं प्रशंसा तो करता हूं बेन जॉनसन की, बट I love Shakespeare, परंतु मैं प्रेम शेक्सपियर को करता हूं। तो देखिए, दोनों की जहां पर तुलना हो रही हो और शेक्सपियर की बढ़ाई हो रही हो, तो समझ लीजिएगा कि जॉन ड्राइडन यहाँ पर इसके लेखक हैं। आगे चलते हैं, फिर से देखते हैं ये बात अप्लाई होती है या नहीं। शेक्सपियर वाज द होमर और father of our dramatic poets. देखिए इतनी दोस्तों, कई बार ना कोटेशन को काट काट के भी पूछ लिया जाता है, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखने, रखना है। वैसे मैंने जो है इसको कम, जो मेन पार्ट है कोटेशन का वो लिया है, ताकि आपका अगर काट पीट के भी वो पूछ ले कोटेशन आपसे तो आपका जो वाक्य है वो आपको मिल जाए और आपको याद रहे। शेक्सपियर वाज दी होमर, पहले तो देखिए पूरी कोटेशन ही आएगी। शेक्सपियर को होमर से कंपेयर किया गया है, मैं बता देता हूं आपको, और जॉनसन को वर्जिल से कंपेयर किया है। किसने किया है? दोनों आ गए। अब दोनों की बात मैंने आपसे कही थी, बेन जॉनसन और शेक्सपियर की। जब भी तुलना होगी और शेक्सपियर को बताया जाएगा बेन जॉनसन के साथ कंपैरिजन करते हुए, तो आप तुरंत से सेलेक्ट कर लीजिएगा क्या, जॉन ड्राइडन। और ये कंप्लीट कोट दोस्तों मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। क्या देखिए, शेक्सपियर वाज द होमर और father of our dramatic poets, John was Virgil. John को वर्जिल कहा है, वर्जिल के समान कहा है। The pattern of elaborate writing, I admire him, मैं उसकी प्रशंसा करता हूँ। किसकी? बेन जॉनसन की। बट I love Shakespeare, परंतु मैं तो शेक्सपियर की, शेक्सपियर को प्रेम करता हूँ। तो दोस्तों इतना भी अगर आपसे पूछा जाए या केवल इतना पूछा जाए तो दोनों ही जगह आपको याद रखना है कि बेन जॉनसन का और शेक्सपियर का कंपैरिजन होते हुए जब शेक्सपियर की तारीफ की जाए तो वहां पर आंसर आपको लिखना है जॉन ड्राइडन। चलिए, और ये वर्क का नाम क्या है दोस्तों? An essay of dramatic poesy, Shakespeare and Ben Jonson compared. ध्यान रखिएगा। आगे फिर से बात करते हैं। देखिए क्या कहा है, if I would compare Jonson, अगर मैं जॉनसन की तुलना करूं किसके साथ, विद शेक्सपियर, शेक्सपियर के साथ में, I must acknowledge, तब मेरे को ज्ञात होता है उसके विषय में। क्या ज्ञात होता है? The more correct poet, कि वो ज्यादा अच्छा पोएट है। ठीक है, कौन? Ben Jonson. But Shakespeare the greater wit, परंतु शेक्सपियर उससे थोड़ा सा ज्यादा महान है। तो यहाँ पे भी कंपैरिजन हो गया दोस्तों। तो ये भी जो लाइन है किसने कही है? जॉन ड्राइडन ने कही है। याद रखिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा प्यारे दोस्तों कि आपको चीजें समझ में आई हैं या नहीं। एक बार पूरा वीडियो देख लीजिए, फिर दोबारा से इसकी प्रैक्टिस अपने आप से स्किप कर करके आप कर लीजिएगा। आगे है दोस्तों, he is the very genius of poets, he wears almost everywhere two faces and you have scarce begun to admire the one, are you despite the other. देखिए यहाँ पे एक की बात कर रहे हैं, एडमायर the one, एक की तो तारीफ करोगे और क्या तुम दूसरे को छोड़ दोगे? तो दोनों की बात हो गई। ये भी किसकी बात हो रही है? शेक्सपियर और बेन जॉनसन की बात हो रही है। तो बिल्कुल स्पष्ट हो गया कि John Dryden is the answer. किसने कहा है? जॉन ड्राइडन ने कहा है। मैं गारंटी लेता हूं आप जरा समझिए इन बातों को और फिर प्रैक्टिस कीजिए, बिल्कुल नहीं आप भूलेंगे।
चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। ये but Shakespeare's magic, but Shakespeare, किंतु शेक्सपियर का जो मैजिक है दोस्तों, ये पार्ट है पूरे उनके एसे से, तो मैंने इन कोटेशंस को आपके लिए लिखा है। Could not be copied, Shakespeare का जो जादू है उसको कॉपी नहीं किया जा सकता, शेक्सपियर के मैजिक को कॉपी नहीं किया जा सकता। विद इन that circle, उस पर्टिकुलर सर्किल में none dost walk but he, जहां पर और कोई नहीं केवल वही वॉक कर सकता है। तो इतना ध्यान रखिए बस, Shakespeare's magic could not be copied. ये कोटेशन दोस्तों आप अलग से इसको आप याद कर लीजिएगा, ये जॉन ड्राइडन ने कहा है, आप अपने तरीके से इसको कनेक्ट कीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए फिर से बात है, फिर से शेक्सपियर की तारीफ है, लंबी चौड़ी तारीफ है। ही वाज नेचुरली लर्न, वह वास्तव में स्वाभाविक रूप से, प्राकृतिक रूप से विद्वान, लर्नेड व्यक्ति था। He needed not the spectacles, उसको किताबी चश्मों की आवश्यकता, किताबी दृष्टिकोण की आवश्यकता नहीं थी। टू रीड नेचर, प्रकृति को, स्वभाव को पढ़ने के लिए। ही लुक्ड इनवर्ड, उसने अपनी अंतरात्मा में झांका। एंड फाउंड हर देयर, और उसने सब कुछ वहां पर पा लिया। किसने कहा है दोस्तों? जॉन ड्राइडन ने कहा है। ये ऐसे कोटेशन है जिसमें दोस्तों बेन जॉनसन का जिक्र नहीं है, पर ये कोटेशंस भी आपको अपने तरीके से किसी प्रकार से आपको याद करने हैं। इसको आप स्पेक्टिकल्स ऑफ बुक वाली बात से कनेक्ट कर लीजिए कि शेक्सपियर को किताबी दृष्टिकोणों की, किताबी चश्मों की आवश्यकता नहीं है। ये किसने कहा है? जॉन ड्राइडन ने कहा है। शेक्सपियर के मैजिक को नकल नहीं की जा सकती, ये किसने कहा है? जॉन ड्राइडन ने कहा है। और कंपैरिजन वाला आ जाए तो वो आप कर ही लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। I do not believe that any writer has ever exposed this bowels me the human will to see things as they are not more clearly than Shakespeare. तो देखिए अब मैं इसको फिर से आपको कनेक्ट करा देता हूं, बहुत अच्छे से आपको याद रहेगा। और प्लीज़ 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 आप मुझे बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में कि आपको याद हुए हैं या नहीं। देखिए एक कोटेशन अभी मैंने सबसे पहले नंबर पे आपको बताई थी, टी एस इलियट ने, टी एस इलियट ने हैमलेट को कहा है आर्टिस्टिक फेलियर। क्या कहा है? Artistic failure. उसको हमने कनेक्ट किया कैसे?
कि इतने बड़े अच्छे प्ले को एक बेवकूफ़ ने आर्टिस्टिक फेलियर बता दिया। अब वो क्या कहता है, देखिए, I do not believe, मैं विश्वास नहीं करता, मैं विश्वास करूँगा ही नहीं कि वो एक अच्छा प्ले है, हाँ? वो तो एक आर्टिस्टिक, आर्टिस्टिक फेलियर है। कनेक्ट कर लीजिए, इस तरह की कोटेशन और कोई नहीं है, मैंने देख ली है, तो ये लाइन आपको बिल्कुल इसी तरह connect. I do not believe, मैं विश्वास ही नहीं करूँगा कि हैमलेट जो है वो आर्टिस्टिक फेलियर नहीं है, वो तो आर्टिस्टिक फेलियर है। तो इस तरह से इस कोटेशन को भी आप लर्न कीजिएगा। I do not believe, मैं विश्वास ही नहीं करता कि हैमलेट जो है वो एक आर्टिस्टिक फेलियर नहीं है। ठीक है दोस्तों, आगे फिर अगले पॉइंट पर बात करते हैं। We can say of Shakespeare that never has a man turn so little knowledge to such a great account. दोस्तों ये कोटेशन आप अपने लेवल से इसको आप याद कर लीजिएगा, ये टी एस इलियट ने ही कहा है। ठीक है दोस्तों, टी एस इलियट ने कहा है we can not say, we can say of Shakespeare, हम शेक्सपियर के बारे में कह सकते हैं that never has a man turn so little knowledge, कि किसी भी व्यक्ति ने इतनी कम नॉलेज को टू सच ग्रेट अकाउंट, इतने बड़े अकाउंट में डिटेल में नहीं दिया है। तो एक तरफ तारीफ भी है दोस्तों और एक तरफ उनके कुछ वर्क्स की क्रिटिसिज्म भी है, क्योंकि क्रिटिक हमेशा आलोचना ही नहीं करते, उनका कार्य अच्छे और बुरे दोनों ही पहलुओं पर ध्यान देना होता है। चलिए आगे आते हैं दोस्तों, बहुत अच्छा कोटेशन है, I am the owner of the spear, I am the owner of the spear of the seven stars and the solar year, of Caesar's hand and Plato's brain, of Lord Christ heart and Shakespeare's strain. देखिए समझिए बात को, पूरी कोटेशन है, पूरी कोटेशन को याद रखिएगा। हाँ, अब कैसे कनेक्ट करना है, कहाँ है, रैल्फ वाल्डो एमरसन ने कहा है। अब याद कैसे करेंगे, ओहो हो बड़ी समस्या हो गई भाई, याद कैसे करेंगे, याद तो होता ही नहीं है। चलिए आइए याद कराते हैं। एमरसन एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात एमरसन में कितने अल्फाबेट हैं दोस्तों, सात, और सात बोले तो सेवन स्टार्स। और इस बात को याद रखिएगा, एमरसन को स्टार से कनेक्ट कीजिएगा, क्योंकि आगे और भी कोटेशन है जिसको इसी तरह मैं कनेक्ट कराऊँगा। हाँ, हमने एमरसन को किससे कनेक्ट किया है दोस्तों, सेवन स्टार से कनेक्ट किया है। I am the owner of the sphere, मैं पूरे ना स्पीयर का, पूरे ब्रह्मांड का आप मान लीजिए कि ओनर हूं। ऑफ the seven star, सातों तारों का, एंड the solar year, और पूरा जो वर्ष है उसका, ऑफ सीजर्स हैंड, सीजर के हाथ, एंड प्लाटोज ब्रेन, और प्लाटो की बुद्धि भी, ऑफ लॉर्ड क्राइस्ट हार्ट, और लॉर्ड क्राइस्ट का हृदय, एंड शेक्सपियर्स स्ट्रेन। मतलब सबके जो खास खास चीजें हैं ना दोस्तों, उसकी तारीफ इन्होंने की है। सीजर के हैंड भी कह दिया, प्लाटो का ब्रेन भी कह दिया, और शेक्सपियर का स्ट्रेन उन्होंने कहा है। तो सेवन स्टार एमरसन, सेवन ही लेटर है एमरसन में, याद रखिएगा निश्चित रूप से एमरसन ही लिखा हुआ आएगा अगर ये कोटेशन आता है तो। The absorbing soul, किसमें कहा है इन्होंने? The absorbing soul में ये कहा है। तो स्टार सेवन स्टार याद रखिएगा एमरसन। चलिए, सोल ऑफ the as, बहुत ही फेमस कोटेशंस हैं। Soul of the age, the applause, delight, the wonder of our stage. देखिए बड़े सरलता से कोटेशंस आपको याद होंगी। सोल ऑफ the as, हाँ, सोल ऑफ the as बताया है, वर्तमान जो समय है उसकी आत्मा कहा है। अब सबसे पहले इसी शब्द को समझिए कि वर्तमान समय को सोल, वर्तमान समय के ही साथ तुलना करते हुए बताया गया है कि सोल ऑफ the as है वही, वो तो, तो वही तो बताएगा जो उस एज में होगा। और उस एज में कौन है दोस्तों? बेन जॉनसन। ध्यान रखिएगा बेन जॉनसन, हाँ बेन जॉनसन याद रखिएगा, इनके कॉन्टेम्पोरेरी हैं यानी समकालीन है, कॉन्टेम्पोरेरी। तो soul of the age, the applause, delight, the wonder of our stage, कौन बता सकता है शेक्सपियर को देख करके? वही तो बताएगा जो उस समय होगा। तो उस समय कौन थे? बेन जॉनसन थे। तो उन्होंने बताया देखिए 1573 से 1637 तक, तो उनके समकालीन ये हैं। तो इसीलिए याद रखिएगा कि इस तरह के जो भी कोटेशन होंगे वर्तमान स्थिति के आधार पर वो सॉरी बेन जॉनसन ने कहे हैं। तो ये आपको याद भी होगा I think, the wonder of our stage. दोस्तों इसके ना कोई भी पार्ट आपसे पूछ लेगा वो, हाँ ध्यान रखना, केवल इतना भी दे देगा कि soul of the age, who called Shakespeare the soul of the age, हाँ, और इस तरह से ही पूछ लेगा who called Shakespeare the applause the delight, हाँ इस तरह से ही पूछ लेगा। या दोस्तों इतना भी पूछ लेगा who called Shakespeare the wonder of our stage, हाँ तो आपको बस एक ही बात ध्यान रखनी है कि वर्तमान स्टेज की बात कर रहे हैं तो स्टेज कौन देख रहा होगा ऑडियंस के रूप में, जो उनका समकालीन होगा। समकालीन कौन है? बेन जॉनसन है दोस्तों, ठीक है। Soul of the age clear हो गया, आगे बढ़ते हैं। स्वीट स्वान ऑफ एवन, क्या कहा है उनको? स्वीट स्वान ऑफ एवन। अगर आप मेरे नोट्स पढ़ते तो ये जो कोटेशन है दोस्तों, ये सारी कोटेशंस मैंने जहां शेक्सपियर को स्टार्ट किया है उस हेडिंग पे ही ये चार पांच इंपॉर्टेंट कोटेशन मैंने लिखी हुई हैं। स्वीट स्वान ऑफ एवन, हाँ, स्वान कहा है, कहाँ का? ऑफ एवन का। Avon is the name of a river. तो ये भी किसने कहा है दोस्तों? बेन जॉनसन ने कहा है। ये आपको याद रहेगा। देखिए जो मैं करा सकता हूं वो आपको याद करा रहा हूं, कुछ थोड़ा सा, थोड़ा सा प्रयास आप कर लीजिएगा। आगे आते हैं, he was not of an age, वो एक एज का नहीं है, बट फॉर ऑल टाइम, वह तो हमेशा के लिए है, सभी एजों पर, सभी युगों पर भारी है, उसकी छाप है। तो जब कह रहे हैं एज की बात, एन एज के एक एज का नहीं है, एक युग का नहीं है, सभी का है, तो फिर से वही है, बेन जॉनसन ने कहा है। ये इंपॉर्टेंट कोटेशंस हैं दोस्तों। आगे है दोस्तों, my Shakespeare rise, I will not lodge thee by Chaucer. वो कहता है कि मेरा जो शेक्सपियर है ना, मैं उसको चौसर के बराबर नहीं रखता, मैं उसको स्पेंसर के बराबर नहीं रखता, मैं वहां पर उसको नहीं रहने दूंगा, और ब्यूमाउंट के बराबर मैं उसको नहीं रहने दूंगा, पास में नहीं रखूंगा। अ लिटिल फर्दर, हाँ, टू मेक दिए रूम, उसके लिए अलग से व्यवस्था की जाएगी। कौन कहता है? बेन जॉनसन कहते हैं। अब व्यवस्था कौन करेगा शेक्सपियर के लिए भैया? व्यवस्था वही करेगा जो उनका समकालीन होगा। समकालीन कौन है? बेन जॉनसन है। तो वो कहते हैं माई शेक्सपियर, ओ हो मेरे प्यारे शेक्सपियर, राइज, उठ जाओ, तुम जहां पड़े हुए हो कब्र में, वहां पर तुमको नहीं रखा जाएगा, तुम्हारी व्यवस्था अलग की जाएगी। I will not lodge, lodge का मतलब होता है रहने का स्थान, दी बाय चौसर, मैं तुम्हें चौसर के पास, चौसर के साथ नहीं रहने दूंगा, स्पेंसर के साथ नहीं रहने दूंगा, ब्यूमाउंट के साथ नहीं रहने दूंगा। ए लिटिल फर्दर, थोड़ा सा आगे, to make the a room, तुम्हारे लिए एक व्यवस्था की जाएगी। हाँ, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, Ben Jonson. Thou hadst small Latin and less Greek, आपसे अक्सर पूछा जाता है, आपको याद भी है किसने कहा है कि he knew, Shakespeare knew small Latin and less Greek. दोस्तों इस कोटेशन पे थोड़ा ध्यान देना, जो वास्तविक कोटेशन है वो है small Latin and less Greek. अब अगर किसी एग्जाम में ये पलट करके आ जाए दोस्तों, हाँ, small Greek and less Latin, तो दोस्तों थोड़ा सा अगर कंफ्यूजन की स्थिति वो ओरिजिनेट करें तो जरा इनको ध्यान रखिएगा। Small Latin and less Greek ये किसने कहा है? बेन जॉनसन ने कहा है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों। Shakespeare was not of an age but for all time, ये हो गया है, हम इसको पढ़ चुके हैं, वह एक युग का नहीं सभी युगों का है, तो ये बेन जॉनसन ने कहा है।
दोस्तों बीच में से जो लोग वीडियो सुन रहे होंगे उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से आप देखिएगा, क्योंकि जो मैं समझाता चला आ रहा हूं उसी के अकॉर्डिंग आपको चीजें समझ में आएंगी। ये दोस्तों इनका वर्क है, शेक्सपियर के ऊपर लिखा गया, जिसमें उन्होंने ये सारे पॉइंट्स कहे हैं। तो मैंने पूरा ये यहाँ पर कॉपी कर दिया है आपके लिए ताकि आप समझ पाएँ। शेक्सपियर ऑन दाई नेम, हाँ यहाँ से अब ये है, देखिए ये कहाँ है, यहाँ पर उन्होंने सोल ऑफ the as कहाँ है, the applause कहाँ है, डिलाइट कहाँ है, the wonder of our stage कहाँ है, माई शेक्सपियर राइज, आगे कहाँ I will not lose thee by Chaucer, Spenser और बियोमाउंट। हाँ तो ये एक ही कोटेशन का पार्ट है दोस्तों जो अलग-अलग आपसे पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कोट है। हाँ आगे है दोस्तों देखिए, though thou hadst small Latin and less Greek. ये प्रूफ के साथ मैं आपको बता रहा हूं कि लाइन जो है किसकी है, ये लाइन बेन जॉनसन ने लिखी है शेक्सपियर के लिए। यहाँ पर किड की भी बात की है उन्होंने और मार्लो की माइटी लाइन की भी बात की है। आगे he was not of an age, वो एक युग के नहीं है, बट फॉर ऑल टाइम। तो आप और भी जो चाहें, पर ये इंपॉर्टेंट है, यही पूछे जाते हैं, इसलिए इन्हीं को मैंने हाईलाइट किया है। The gentle Shakespeare, my gentle Shakespeare, ये थोड़ा आप नोट कर लीजिएगा। My gentle Shakespeare, who called Shakespeare my gentle Shakespeare, तो बेन जॉनसन ने ही कहा है मेरा जेंटल शेक्सपियर, तो इसको आप अलग से नोट कर लीजिएगा दोस्तों। आइए आगे चलते हैं, और ये रहा दोस्तों वो line sweet swan of Avon, किसने कहा है, बेन जॉनसन ने। ये पूरी एक कविता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। To the memory of my beloved the author mister William Shakespeare by Ben Jonson, ये इनके वर्क का नाम है दोस्तों, जिसमें इन्होंने ये पूरी पंक्तियां लिखी हैं। तो ये नाम वर्क के आप जरूर नोट कर लीजिएगा। आगे आते हैं दोस्तों, आगे हैं Keats. I remember your saying, मुझे याद है तुम्हारी बात, that you had notions of good genius, कि आपके अंदर वो सभी प्रतिभाएं हैं, नोशंस दृष्टिकोण, हाँ, जीनियस गुण हैं, इशारे हैं आप में, आपके अंदर लक्षण हैं। Presiding over you, I have of late had the same thought, for things which I do half at random are afterwards confirmed by my judgment in a dozen features of prosperity Is it too daring to fancy Shakespeare this precedent. देखिए समझिए बात, ये कहा है जॉन कीट्स ने। तो दो चीजें इसमें हाईलाइट मैंने की हैं, इन दोनों चीजों को आपको कनेक्ट करना होगा। इनका दोस्तों आप अभ्यास कीजिएगा। I remember your saying, मुझे तुम्हारी बात याद है। किसको याद है दोस्तों? कीट को, हाँ, जॉन कीट को ये बात याद है। I remember your saying, जो कोटेशन स्लिप हो दोस्तों उसको आप लिख करके प्रैक्टिस कर लीजिएगा। I remember your saying, मुझे तुम्हारी बात याद है। आगे है is it too daring to fancy Shakespeare, हाँ it is to daring. आप देखिए इसको इस तरह आप कनेक्ट कर सकते हैं। डेयरिंग का मतलब होता है साहसी, हाँ, और ये जो कीट्स होते हैं ना, कीट से मतलब कीट, हाँ, इंसेक्ट्स, उससे लगा लीजिए। वो बड़े साहसी होते हैं, कहीं भी आप जाते हैं आपके चेहरे पर, हाथ पर, कहीं भी आएँगे आपको काट करके भाग जाएँगे। बाकी आप अपने तरीके से किसी भी तरह इस कोटेशन को आपके ऊपर छोड़ देता हूं मैं, आप इसको कनेक्ट कीजिएगा, इसको लर्न कर लीजिएगा। आते हैं दोस्तों आगे। When I read Shakespeare, when I read Shakespeare I am struck with wonder. जब भी मैंने शेक्सपियर को पढ़ा तो मैं आश्चर्यचकित हो गया। That such trivial people should muse and thunder in such a lovely language, कि ऐसे भी लोग हैं जो इस तरह की भाषा में लोगों को आनंद विभोर कर सकते हैं। जब भी कभी मैं शेक्सपियर को पढ़ता हूं तो इस बात ने मुझे बड़ा ही आश्चर्यचकित किया है। तो दोस्तों अब आइए इसको याद कराता हूं। आप सोच रहे होंगे कैसे याद होगा। When I read, क्या कहा है देखिए दोस्तों, when I read, मैं जब भी पढ़ता हूँ, हाँ मैं जब भी पढ़ता हूँ भैया कानून से, नियम के साथ पढ़ता हूँ, ऐसे नहीं आज ही पढ़ लिया बस टीजीटी का एग्जाम है तो, हाँ आज ही नहीं, एक दिन नहीं, एक दिन जोश नहीं रहता मेरे में, मैं हर दिन नियम से पढ़ता हूँ। When I read, जब भी पढ़ता हूँ नियम से पढ़ता हूँ, हाँ। When I read Shakespeare, I am struck with wonder that such trivial people should muse the and thunder in such a lovely language. कि इतने इतने भी महान लोग हैं, महान लेखक हैं भैया, जो इतनी प्यारी भाषा में इतने सारे लोगों को आनंद विभोर कर देते हैं, जो गूंजायमान होती है जिनकी साउंड युगों युगों तक जिनकी आवाज गूंजती रहती है, जिनके लेख गूंजते रहते हैं, हाँ? तो ध्यान रखिएगा। When I read, आप बोलिए मेरे साथ एक बार, when I read, जब भी मैं पढ़ता हूँ नियम से पढ़ता हूँ। और नियम कहाँ है दोस्तों? D H Lawrence, law, law आपको दिखाई दे रहा है ना, लॉ मीन्स कानून, नियम है, तो डी एच लॉरेंस, जब भी मैं पढ़ता हूँ नियम से पढ़ता हूँ भाई।
आगे है दोस्तों अवर स्वीटेस्ट और our sweetest Shakespeare fancy child, our sweetest Shakespeare fancy child, ये तो आपको याद भी होगा। Warble his native wood notes wild, ये तो आपको याद भी होगा ना दोस्तों। Our sweetest Shakespeare fancy child किसने कहा है? दोनों बातें अलग-अलग भी आपसे पूछ सकता है। Who called Shakespeare the sweetest Shakespeare, who called Shakespeare the fancy child. तो किसने कहा है दोस्तों? ये जॉन मिल्टन ने कहा है, एल एलेग्रो में कहा है, याद रखिएगा। Who called Shakespeare the sweetest Shakespeare the fancy child, John Milton ने कहा है। हाँ, किसमें कहा है दोस्तों? एल एलेग्रो में। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसको आप याद करिएगा, आपको याद भी होगा। ये पूरा वर्क है दोस्तों, इसमें और भी कोटेशन है जो आपसे पूछी जाएँगी, तो उनको मैंने हाईलाइट कर दिया है। Sweetest Shakespeare, fancy child, dear son of memory, ये आपसे पूछा जाएगा। Who called Shakespeare dear son of memory, किसने कहा है शेक्सपियर को स्वीटेस्ट शेक्सपियर, फैंसी चाइल्ड, हाँ कल्पना का बच्चा कहा है, सबसे प्रिय कहा है, स्वीटेस्ट सबसे ज्यादा प्रिय, और डियर सन ऑफ मेमोरी, हाँ देखो यहाँ चाइल्ड है, फैंसी चाइल्ड कह दिया, सन ऑफ मेमोरी कह दिया, तो किसने कहा है दोस्तों? जॉन मिल्टन ने। याद रखिएगा, who called Shakespeare the sweetest Shakespeare fancy child and dear son of memory, किसने कहा है? जॉन मिल्टन ने कहा है। ये इनका वर्क है दोस्तों, तो याद रखिएगा, उसी से लाइन ली गई है। इसी में एक कोटेशन है दोस्तों, that kings for such a tomb would wish to die, है ना। तो ये शेक्सपियर से रिलेटेड है, बहुत ज़्यादा तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आप इसको पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये पूरा लिख दिया है इस कोट को मैंने, that kings for such a tomb would wish to die, कि शेक्सपियर जहां पर तुम्हारा, तुम्हारा जो शरीर है, इस तरह की जो तुम्हारी मृत्यु है, जिसमें ध्यान दीजिएगा ये जॉन मिल्टन का एपिटाफ है दोस्तों, ठीक है, जॉन मिल्टन ने एपिटाफ में ये बात कही है, एपिटाफ ऑन शेक्सपियर। ये, ये जो वर्क है दोस्तों, ये वाली जो लाइन है ये आई है एल एलेग्रो में, ठीक है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ये लाइन एल एलेग्रो की है। और ये जो अलग से ये एक मैंने पूरा सोनेट जैसा उतार रखा है यहाँ पे, ये दोस्तों ये शेक्सपियर, जॉन मिल्टन का वर्क है एपिटाफ ऑन शेक्सपियर करके, जो उन्होंने 1630 में लिखा है। तो उसमें उन्होंने ये बात कही है कि एक तो ये वाली डियर सन ऑफ मेमोरी, इसको आप याद रखिएगा, ग्रेट here of fame, और यहाँ पर that Kings, इस तरह का जो मृत्यु है। राजा लोग भी इस तरह की मृत्यु की मृत्यु की इच्छा करते हैं। ये जॉन मिल्टन ने कहा है। अगर दोस्तों आप थोड़ा सा थक जाएं वीडियो को देखते देखते तो थोड़ा वीडियो को पॉज करके आप आराम कीजिए और इन कोटेशंस को माइंड में रिवाइज कीजिए और फिर से आप दोबारा से शुरू कर सकते हैं। आइए चलते हैं, आगे चलते हैं। Hamlet's experience simply could not have happened to a plumber. देखिए क्या कहा गया है, Hamlet's experience simply could not have happened to a plumber. तो दोस्तों सीधे याद रखिएगा, बरना, हम्म, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। किसने कहा है? George Bernard Shaw. अब कैसे याद रखना है भैया, सीधे से कहिए, Hamlet's experience simply could not have happen to a plumber. चलो चलो याद रखो, वरना प्लम्बर आ जाएगा। क्या याद रखना है? वरना प्लम्बर आ जाएगा। बर्नार्ड में आया है ना बरना, ये देखिए बरना आपको दिख रहा होगा, बरना, हाँ बरना प्लम्बर आ जाएगा। कौन आ जाएगा? बरना प्लम्बर आ जाएगा। इस तरह से आप इनको याद रखिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, इसका सेकंड पार्ट आपको मिलेगा, ठीक है, उसको आप देखिएगा। ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूट्स हैं और इनके, इनका आप अभ्यास करिएगा, प्रैक्टिस करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। और मैंने जैसा कि आपको बताया, ये सीरीज मिस मत कीजिएगा दोस्तों। जो टर्म्स की सीरीज है उसको आप मिस मत कीजिएगा। जो ट्रिब्यूट्स की है, अभी एक कोटेशन की सीरीज आएगी, उसको आप मिस मत कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you, thank you so much.